हाई फ्रेंज वेलकम बैक टू स्पेशल क्यार वांसल और मैं हूँ आपकी दोस्ट शीर्शा आज मैं फ्रेंज आपके साथ शेयर करूंगे यह जो मेरे हाथ में पैक है इसको यह एक पैक का उस्प्राबर है यह फ्रेंज आपके स्कीन को इंस्टैनली फ्यारनेस दिलाता है इसको फ्यार और ब्लोईं स्कीन दिलाता है आपके स्कीन में दाग धबा है तो उसको भी हलका कर देता है एक बार ही इस्तेमाल करने के बाद फ्रेंज जब आप अपने फेस को इतना अच्छा ग्लोईंग फ्यार और स्पार्टलेस दिखोगे तो फ्रेंज आप चौग कैसे बनाया जाता है चलिए देखते हैं फ्रेंज वीडियो को देखने से पहले मैं आपसे एक mode करना चाहती हूं प्लिस मेने वीडियो को एक लाइक जरूर देना और वीडियो को कोई नयासा वीडियो बनाओ उसके तुनन बाद आपके पास नोटिफिकेशन पहुच पाए इससे आप मेरे वीडियो को फर्स्ट टाइम में देख पाओगे और मेरे कोई वीडियो को मिस नहीं करोगे इसके लिए मैं ले रही हूँ एक चम्मच मस्ूत डाल कि पाऊडर जो आप घर पर खाते हो उसी को गेंडर में पीशके उसका पाऊडर बना लो तो एक चम्मच आपको लेना है मसूत डाल कि पाऊडर दो चम्मच आटा गेहु का आटा और एक हनी इसके बाद इन तीनों को थोड़ा सा पानी के साथ मिस्ट कर ले तो ये बन के रेडी हो चुका है तो चलिए अभी मैं दिखाते हूं इसको कैसे इस्तरमाल किया जाता है और इसका क्या रिजल लाता है ये इस क्याबर को मैं अपने हाथ में लेके अपने फेस में लगा लिया है अभी मैं इसको हलका रख करूँगी दो से तीन मिन गोल को भूआ के मैं फुल फेस में इसको रख करूँगी और फूल पेस में रख करने के बाद और भी दो मिनिट मैं इस फेस पैप को अपने फेस में लगा हुआ रखूंगी यानि टोटल चार से पास मिनिट ही काफी है इसके लिए यानि दो मिनिट अपने रख दिया तो ही काफी है इसके बाद आप प्रेंड वाटर के साथ इस पेस पैक को ढोलें होते ही तुरन बाद आप देख पाओगे देखे हो देखे हो मैं रिमूट करती जा रहे हूं और आप देखे हो मेरे स्कीन से कितना ग्लो आ रहा है, मेरे स्कीन पहले से कितना ब्राइट फ्यार हो चुका है, मेरे स्कीन का दाग धबा भी बहुत हलका लग रहा है, तो फ्रेंस इसको ऐसे इस्तिमाल करना, इसको हथे में तीन से पास दिन आप इस्तिमाल कर सकते हो, फ्या आज के लिए इतना ही मैं फिर मिलोंगी कोई अच्छा से इन्फरमेटिक वीडियो के साथ थैंक्स पर वाचिंग बाई एंड टेक केर